हेलो एवरीवन, मैं हूँ Neha saxena, एक बार फिर आपका स्वागत है मेरे चैनल में। आज हम बेसिकली समझेंगे इस्त्री करने के संकेत। इससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए आज हम बेसिकली चर्चा करेंगे कि इस्त्री करने के क्या-क्या संकेत होते हैं। सिंबल्स ऑफ ironing। आप बेसिकली जब इस ironing करते हैं तो आपको किन-किन बातों को ध्यान में रखना है, तो उससे रिलेटेड ये वीडियो मैं आपके सामने लेके आई हूँ। आपको एक चित्र दिख रहा होगा पहले नंबर पे, यह है अपना इस्त्री का चित्र, जिसे अपन बोलते हैं आयरन, ठीक है, या अपन बोलते हैं प्रेस। तो बेसिकली जब हम देखते हैं कि जब हम प्रेस के समय हमें यूज़ में करते टाइम किन-किन बातों को मद्देनज़र रखना है या ध्यान में रखना है, तो ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग है और बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि रोज़मर्रा की ज़िंदगी में ये बहुत काम के आने वाला चीज़ होती है। तो सबसे पहले अपन देखते हैं लिखित रखरखाव के निर्देश। तो आप देखिए रखरखाव के क्या-क्या संकेत हैं। पहला सिंबल जो आपको बेसिकली दिख रहा है वो आपको कह रहा है कि किसी भी तापक्रम पर भाप द्वारा सूखा इस्त्री करें, ठीक है, कितने भी टेम्परेचर पे आप कर सकते हैं भाप के द्वारा, पर सूखा इस्त्री आपको करना है। इसका निर्देश का अर्थ है कि वस्त्र की इस्त्री नियमित रूप से की जानी चाहिए। इसमें भाप की ज़रूरत की भी की भी हो सकती है और बिना भाप के इस्त्री भी की जा सकती है। मतलब आप इसमें भाप के साथ भी कर सकते हैं और बिना भाप के भी कर सकते हैं। पहला साइन ये आपको प्रेजेंट करता है। सेकंड साइन आपको बता रहा है बच्चों, जिसमें आपको एक डॉट दिख रही है, बेसिकली ह्यूमन बीइंग्स, इसमें आप देख सकते हैं कि कम तापक्रम पर इस्त्री करना, मतलब आपको लो टेम्परेचर पर, अ, इस्त्री करने के लिए आपको संकेत दे रहा है। भाप द्वारा या बिना भाप के नियमित रूप से इस्त्री करें। तापक्रम 110 डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं होना चाहिए, मतलब इससे अधिक आपको टेम्परेचर नहीं रखना है। नेक्स्ट आपको दो, दो डॉटों वाला दिख रहा है इस्त्री का साइन, उसमें मेंशन कर रहा है कि मध्यम तापक्रम पर इस्त्री करना है, मतलब आपको मीडियम टेम्परेचर पर ही इस्त्री करना है। भाप द्वारा या बिना भाप के नियमित रूप से आप इस्त्री कर सकते हैं। तापक्रम 150 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा नहीं होना चाहिए, मतलब 150 से अधिक इस्त्री नहीं करना है। अगर आप करते हैं तो वो बहुत हीटिंग पॉइंट पे चला जाएगा और आपका वस्त्र जल जाएगा। इसलिए कई कपड़ों पे आपने देखा ही मार्क बना होता है, तो इंडिकेट करता है कि आपको इतने ही टेम्परेचर से नीचे के अंदर ही आपको काम करना है। नेक्स्ट आपको दिख रहा है चौथे नंबर पर, जिसमें इस्त्री का साइन है, अपनी प्रेस का साइन है, सिंबल उसमें थ्री डॉट्स आपको मेंशन हो रहे हैं, तो आपको बता रहा है कि उच्च तापक्रम पर इस्त्री करना, मतलब हाई टेम्परेचर पे आप इस्त्री कर सकते हैं। भाप या बिना भाप के नियमित रूप से वस्त्र पर इस्त्री करें। तापक्रम 200 डिग्री सेल्सियस से अधिक नहीं होना चाहिए।
पाँचवें नंबर पे जो आपको दिख रहा है एक साइन जिसमें मैंने लिख रखा है उसके सामने भाप द्वारा इस्त्री नहीं करना, तो ये आपको इंडिकेट कर रहा है कि भाप द्वारा किसी कपड़े पे ये भी लिखा होता है कि इस पे भाप द्वारा इस्त्री करना वर्जित है, मतलब पूर्णतः आपको किया जाना बिल्कुल भी नहीं है। यदि आप भाप देकर इस्त्री की जाएगी तो उसके रेशों को नुकसान पहुंचेगा, मतलब कपड़ा आपका खराब हो जाएगा। सूखा इस्त्री बिना पानी के आप कर सकते हैं, ठीक है। छठे नंबर पे आप देख सकते हैं एक क्रॉस का साइन है स्त्री के ऊपर, तो ये बहुत बेसिकली सा है। ये आपको कह रहा है कि आपको प्रेस ही नहीं करनी भैया, डू नॉट आयरन, मतलब इस्त्री ही मत कीजिए, वस्त्र पर इतनी इस्त्री करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये आपके मैंने कुछ प्रेस के सिंबल्स बताए थे जो बेसिकली आपके कपड़ों के ऊपर दिए हुए होते हैं, परंतु हम उसके बारे में अनजान होते हैं, हमें पता ही नहीं होता भाई इन सिंबल्स का क्या अर्थ है। और ये सिंबल्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आई होप वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक करना और शेयर करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में, टिल टेक केयर, बाय बाय, ध्यान रखिए।